हेलो आज के इस वीडियो में हम चानेंगे मेगा सीवी सायरप के बारे मेगा सीवी सायरप के यूजिस क्या होते है इसे कैसे मिक्स करना चाहिए तो फ्रेंड्स इस वीडियो में बहुत ही महतपूर जानकार या मैं आप चभीको देने वाला हूँ इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखेगा इस वीडियो को बिल्कुल भी इसकिप न करें क्योंकि कुछ ऐसी जानकारी जो आप मिस्स कर रहा है जो आपको लाइफ में बह इसके बारे में भी हम समझेंगे तो फ्रेंट से इसका नाम सो है मेगा सी पी और इसकी जो रेट है आप 59 रुपए आपको देखने को मिल जाती है 60 रुपए में आपको मिल जाएगी एक्स पाइरी डेट इसके अंदर दोनों चीजों की आती है जो वाटर आता है मिक्स करने के लिए उसकी भी expiry date आती है और जो आपका powder form में जो medicine आता है amoxicillin आता है potassium clayvolenate आता है उसकी भी आपको expiry देखने को मिलती है यह आपको 3.3 तीस ml में देखने को मिलता है जो की बहुत अच्छा formula है यह आपके पास leaflet है और यह leaflet याने कि इसके अंदर सारी जानकार यह लगवग लगवग इस दबाई के बारे में दिया गया है mega cb आप यहाँ पर नाम देखेंगे इनके अंदर दो दबाईयां होती है एक distil water है और जो की आपको 30 ml में देखने को मिलता है यानि कि 30 ml distil water है यह और यह आपको powder form में आमोकसलिन और potassium clevolinate जो powder है medicine का drug का वो आपको इसमें देखने को मिलता है तो यहाँ पर बहुत अच्छे तरीके से यूज हम इसका कर सकते हैं इसका यूज जो होता है lungs related बिमारियां जैसे कि फैप्राव में शंक्रमड होना या इसकिन में शंक्रमड होना जो काम खांसी काफ cold हो जाना बच्चों में या बच्चों में फोडे फुशी टाइप के हो जाना इस तरह की बिमारियों में इसका उप्ट्यूक किया जाता है अब इसे जान लेते हैं कि mix कैसे करेंगे तो इस पे देखेंगे आप बहुत अच्छी पैकिंग दी जाती है जो कि आप आसानी से हाथ से से नहीं open कर सकते हैं इसकी पैकिंग जो है अगर आप इसमें नाखुन जो है नेल्स को अगर अंदर करना चाहें तो यह नहीं टूटेगी है इसके खराब नहीं होगे तो इसके लिए आपको कुछ हार्ड चीज की जरूरत पड़ेगी जैसे कि knife चाकु है तो knife से आप आसान तरीके से इसकी जो पैकिंग है आप इसे निकालेंगे और पैकिंग निकालने के बाद में आप बहुत अच्छे तरीके से इसमें 30 ml का जो ड जाता है तो ये आगे चलको जो बच्चों को दबाईयां देते हैं उसमें ये पेट में जाएगा हलाकि कोई problem नहीं करेगा लेकिन जाना भी नी चाहिए तो ज्यादा safe होता है क्योंकि ये हमारी body के लिए एक foreign body का काम करता है तो foreign body का काम करता है इसलिए हमें तोड़ा सा ध में आपको किस तरह से लेनी होती है इसके बारे में भी discuss करेंगे तो यहां पर यह हमने पैकिंग अच्छे तरीके से बाहर निकाल ली है पैकिंग को हमने बिल्कुल अच्छे तरीके से clean कर दिया है जिससे कि इसके अंदर जो कागस बगेरा होता है पेपर का पैकिंग जो हो को अच्छाल और डिश्ट्लवाटर खोलने के बाद में इसके पूरा का पूरा एड़ कर दिया मिक्स कर दिया हSe तो जैसे ही हैं कुछ देर के लिए से स्छी करेंगे तो इसका जो नौ पाव्डर FOLL सालुनिख फोड़र हो जाएगा इस तरह से हमें ** करनी होती है कुछ देद के लिए कर जारे करें कोई ज़्यादा दिक्कत बली बात नहीं होती है तो देखेंगे आप अंदर आपको देखने को मिल रहा होगा कि कहां तक यह मेडिशन हो गया देखेंगे हम इस तरह से मेडिशन बहुत अच्छे तरगी से में मिलाना चाहिए इसके अंदर कोई भी गोठली टाइप के नहीं होनी चाहिए आज किस वीडियो में इतना ही फिर मिलते हैं नई वीडियो में तब तक लिए बाबाए टेक है थैंक्स वाचिं झाल